नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि YouTube Partner Program का जो नया Contract Terms आया है उसे आप किस तरह से Accept कर सकते हैं और Sorts के Monetization को किस तरह से On कर सकते हैं तो यहाँ प्रोसेस बहुत है सिंपल है तो वीडियो को अन तक देखिना वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो चलो वीडियो सुरू करते हैं YouTube Partner Program के New Contract Terms को Accept करने के लिए सबसे पहले आपको अपने YouTube Studio को Open कर लेना है आप अपने YouTube Studio को Desktop Mode पर या YouTube Studio के Mobile App पर भी Open कर सकते हो दोनों में Process Almost Same है Chrome Browser में YouTube Studio को Open करने पर आपके सामने Red Color का एक Notification सो होता है और YouTube Studio के Mobile App पर आपको इस तरह का Notification देखने को मिलता है तो अब आपको Review and Accept वाले Option पर क्लिक कर लेना है इसके बाद आप इस पेज पर Redirect हो जाते हो इसके बाद Step 1 में आपको Review वाले Option पर क्लिक करना है अब आप इस पेज पर आ जाते हो आप अगर चाहो तो Main Terms को पढ़ सकते हो लेकिन इसकी कोई खास जरुवत नहीं है अब आपको इस पेज की पूरे अन तक Scroll Down करना है इसके बाद आपको I accept the Base Terms वाले Option को सेलेक्ट कर लेना है और Accept पर क्लिक कर लेना है इसके बाद आप फिर से Review Updated Terms वाले पेज पर आ जाते हो और हमारा Step 1 Accepted हो जाता है Complete हो जाता है इसके बाद आपको Step 2 के Review वाले Option पर क्लिक करना है अब आप इस page पर आ जाते हो आपको सबसे नीचे तक scroll down करना है और I accept the watch page terms वाले option को select कर लेना है और accept पर click कर लेना है इसके बाद आप फिर से इस page पर आ जाते हो और हमारा step 2 भी complete हो जाता है अगर आप फिर से इन new terms को review करना चाहते हो तो view वाले option पर आपको click कर लेना है और review करने के बाद done पर आपको click कर लेना है step 3 वाला option उनको मिला है तो अभी तक super thanks, super chat, इत्यादे जैसे features का use नहीं कर रहा हो तो इसे भी आप इसी तरह से accept कर सकते हैं, complete कर सकते हैं anyways, इसके बाद आपको submit वाले option पर click कर लेना है इसके बाद आपके सामने start earning from thoughts fit ads वाला page सो होता है तो अगर आप इसे अभी on करना चाहते हो तो go turn on वाले option पर आपको click कर लेना है इसके बाद आप इस page पर आ जाते हो अब आपको सबसे नीचे तक scroll on करना है और I accept thoughts fit terms वाले option पर tick कर लेना है और accept पर click कर लेना है इसके बाद आपके thoughts का monetization भी on हो जाता है अगर आप अपने channel पर thoughts अभी नहीं बनाते हो तब पर भी इसे on करना ही बेहतर होगा क्योंकि कभी न कभी आप future में thoughts तो बनाओगे ही So I hope this video is helpful for you Please do subscribe, thanks, peace out